जितने बच्चों का आज मैथ्स का कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन था क्लास 11th का मैथ्स का, उनसे बच्चों के लिए वीडियो रहेगी। इस वीडियो में हम पेपर का सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं सभी क्वेश्चंस का तो आपको सॉल्यूशन नहीं बता पाऊंगा, पर जितने ही मैक्सिमम क्वेश्चंस कवर होते हैं मैं यहाँ पर आपके लिए सारे के सारे सॉल्यूशन कराने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। और किसी भी बच्चे ने अगर हमारी पी वाई क्यूज प्रैक्टिस जो मैंने आपके लिए प्रोवाइड की थी, अगर वो सारी सारी वीडियोस देखी थी और जो आपके मिड टर्म और फाइनल टर्म के जो पेपर हुए थे, अगर आपने वो सारे के सारे सॉल्व किए हैं तो फिर आप इस पेपर को आसानी से आप एटलीस्ट 60 तो स्कोर कर ही लेते, ठीक है। तो यहाँ पर सारे के सारे क्वेश्चंस आपके मैक्सिमम जो है आपके मिड टर्म और फाइनल टर्म के पेपर से उठाए गए हैं और बाकी आपके कुछ क्वेश्चन सपोर्ट मटेरियल के भी हैं और बहुत सारे क्वेश्चन जो मैंने आपको पी वाई क्यूज प्रैक्टिस कराई थी उसमें से भी क्वेश्चन आए हैं। तो यहाँ पर लाइन बाय से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका p is equal to three sine ten degree minus four sine cube ten degree और यहाँ पर आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ पर आपको पता ही होगा ये आपका बन रहा है साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला और साइन थ्री थीटा का आपका जो यहाँ पर वैल्यू होती है साइन थ्री थीटा, थीटा की जगह आप यहाँ पर टेन डिग्री है, टेन डिग्री, तो ये हो जाएगा आपका साइन थर्टी डिग्री और साइन थर्टी डिग्री की आपकी वैल्यू कितनी होती है वन बाय टू और यहाँ पर ये आपकी वैल्यू आ गई पी की। आपको यहाँ पर वैल्यू किसकी फाइंड करनी है two P square minus one की, तो टू इंटू पी स्क्वायर करेंगे ये हो जाएगा आपका one by four minus one, तो यहाँ पर ये हो गया आपका टू और one by two minus one ये हो गया आपका माइनस वन बाय टू, बोले तो जीरो पॉइंट फाइव माइनस का। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। सेकंड क्वेश्चन में आपको बोला गया कि इनमें से जो है कौन सा कॉस टू एक्स के इक्वल नहीं है। तो यहाँ पर cos square x minus sine square x ये आपका फॉर्मूला होता है, तो ये आपका गलत हो जाएगा और ये भी आपका फॉर्मूला होता है ये भी गलत हो जाएगा और ये वाला जो आपका फॉर्मूला है ये आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये जो है इनकरेक्ट है, कॉस टू एक्स का फॉर्मूला ये नहीं होता। इसकी जो करेक्ट, करेक्ट फॉर्मूला होगा वो होगा two cos square x minus one और यहाँ पर ये भी इसका फॉर्मूला होता है तो फिर ये भी इसका आंसर नहीं होगा, तो फिर करेक्ट आंसर होगा option number C. Fourth question में आपको बोला गया है कि आपका यहाँ पर sine x into cos x इसकी जो है मैक्सिमम वैल्यू बतानी है। तो यहाँ पर आपको मैंने बता रखा है कि इस क्वेश्चन में ज़्यादातर करते क्या है, टू से मल्टीप्लाई करते हैं, टू से डिवाइड करते हैं। इससे होगा क्या, ये आपका फॉर्मूला बन जाएगा किसका, साइन टू एक्स का और multiply by one by two और ये इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू होती है वो होती है वन और वन बाय टू बोले तो जीरो पॉइंट फाइव। तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा। सिक्स क्वेश्चन में आपको बोला गया है कि ना यहाँ पर आपको थीटा जो है वो थर्ड क्वाड्रेंट का गिवन है और जिसमें जो है टेन थीटा और कॉट थीटा जो है पॉजिटिव होते हैं। तो यहाँ पर आपको टेन थीटा की वैल्यू गिवन है, टेन थीटा की वैल्यू है यहाँ पर आपकी।
थ्री और यहाँ पर थीटा अगर मैं यहाँ पर लेता हूँ तो फिर टेन थीटा होता है आपका परपेंडिकुलर अपॉन बेस तो परपेंडिकुलर की वैल्यू हो जाएगी थ्री बेस की वैल्यू हो जाएगी वन तो यहाँ पर अगर मैं इसकी वैल्यू निकालना चाहूँ, ये हो जाएगा आपका अंडर रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर तो ये हो जाएगा आपका अंडर रूट में टेन ठीक है? और यहाँ पर आपको साइन थीटा की वैल्यू फाइंड करनी है। साइन थीटा होगा आपका परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज परपेंडिकुलर है आपका थ्री हाइपोटेन्यूज है अंडर रूट में टेन और यहाँ पर जो है आपका जो ये जो एंगल है वो थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करता है तो यहाँ पर माइनस का निशान लगा देंगे क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट में साइन थीटा आपका माइनस का होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन रहेगा आपका option number C. Seventh question आपसे के सामने लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको बोला है कि वन प्लस आयोटा की power six is equal to में पी प्लस आयोटा क्यू और यहाँ पर आपको पी प्लस क्यू की वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ पर से आपको क्या करना होगा, वन प्लस आयोटा को इसका होल स्क्वायर लिख देते हैं और इसका होल क्यूब जो इक्वल हो जाएगा पी प्लस आयोटा क्यू के। अब यहाँ पर इसका होल स्क्वायर ओपन करते हैं, वन प्लस में आयोटा स्क्वायर प्लस में टू आयोटा, इस पूरे का whole cube is equal to P plus iota Q और यहाँ पर से आयोटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन और ये है आपका प्लस वन, इससे कैंसिल और टू आयोटा बचेगा, इस पूरे का whole cube is equal to P plus iota Q और इसकी वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर two iota cube is equal to P plus iota Q और यहाँ पर से ये हो गया आपका माइनस का eight iota is equal to P plus iota Q. P की वैल्यू आपको दिख रही है, पी की वैल्यू होगी यहाँ पर से जीरो और क्यू की वैल्यू हो जाएगी आपकी माइनस एट। इन दोनों का एडिशन बताना था पी प्लस क्यू का, पी की वैल्यू है आपकी जीरो और क्यू की वैल्यू है यहाँ पर आपकी माइनस एट, तो ये आ जाएगी आपकी minus eight value. Option number D जो है आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा। एट्थ क्वेश्चन में आपको बोला गया कि आपका यहाँ पर एक ना कॉम्प्लेक्स नंबर गिवन है, जेड से रिप्रेजेंट किया गया और ये है आपका कॉम्प्लेक्स नंबर। यहाँ पर आपको इसका क्या बताना है, मॉडुलस बताना है। तो मॉडुलस की प्रॉपर्टी अगर आपको याद है आप इस क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हैं। मॉडुलस जो है इस पूरे पे लग जाएगा और मॉडुलस को हम डिवाइड कर सकते हैं। अगर ये डिवाइड में ना तो एक इसके पास चला जाएगा, एक इसके पास चला जाएगा, तो फिर ये हो जाएगा आपका थ्री प्लस फोर आयोटा और अपॉन में फोर माइनस थ्री आयोटा और इसका भी मॉडुलस। तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पर थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, इस पे लग गया अंडर रूट और ये हो गया आपका अपॉन में फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, इस पर भी मैग्नीट्यूड। तो ऊपर हो गया आपका अंडर रूट में ट्वेंटी फाइव, नीचे हो गया आपका अंडर रूट में ट्वेंटी फाइव, तो दोनों वैल्यू सेम है, आंसर आ जाएगा वन। और ये जो है ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। इसी में आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि पी आपको ये लिमिट का क्वेश्चन गिवन था और यहाँ पर आपको सेवन पी माइनस टू की वैल्यू फाइंड करनी थी। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, अगर आपकी लिमिट जीरो है तो फिर यहाँ पर अगर सेम एंगल से अगर हम डिवाइड और मल्टीप्लाई कर दें तो फिर साइन एक्स और टेन एक्स की वैल्यू क्या हो जाती है सेम। तो limit x approaches to zero where sine five x by five x, इसको हमने फाइव एक्स से डिवाइड कर दिया तो मल्टीप्लाई भी कर देते हैं फाइव एक्स।
और अपॉन में आपका टेन सेवन एक्स, इसको भी सेवन एक्स से डिवाइड कर देते हैं क्योंकि सेम एंगल करना है। ये हो गया आपका सेवन एक्स, इसकी वैल्यू वन, इसकी वैल्यू वन, ये एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, फाइव बाय सेवन जो है आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा। और यहाँ पर आपको वैल्यू किसकी फाइंड करनी थी, इसकी, तो अभी आपका आंसर आया नहीं है, ये किसकी वैल्यू आई है, ये आई है पी की, तो इसे पुट करते हैं सेवन पी माइनस टू, तो सेवन इंटू पी की value five by seven minus two, seven से seven cancel, five minus two three, three जो है आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा। और जो ये आपका ऑप्शन रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पर जो है ना नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये भी आपका लिमिट से रहेगा। तो यहाँ पर मैंने आपको एक ट्रिक बता रखी है कि जब कभी भी आपको इस कॉम्प्लेक्स में कुछ लिमिट में का क्वेश्चन दे देना, तो यहाँ पर आपको क्या करना होता है, जो डेरिवेटिव फाइंड करना होता है आपको न्यूमिनेटर का, derivative of numerator and derivative of denominator, दोनों का सेपरेट सेपरेट अगर आप इसमें डेरिवेटिव निकाल देते तो फिर उनको डिवाइड करके जो आपका आंसर आएगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। तो इसका डेरिवेटिव फाइंड करेंगे थ्री एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका टू एक्स, ये हो जाएगा आपका वन, इसका डेरिवेटिव जीरो, और ये हो गया आपका एक्स का डेरिवेटिव वन और वन का डेरिवेटिव माइनस वन का डेरिवेटिव जीरो। तो ये हो गया आपका, यहाँ पर लिमिट पुट कर देते हैं वन, थ्री वन का square plus two one plus one, तो ये हो गया आपका three plus two plus one, तो ये हो गया आपका सिक्स। सिक्स जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आप अगर एल हॉस्पिटल रूल जानते हो, जानते हो, इसको कहते हैं L hospital rule, L hospital rule. तो इस पे आपको क्वेश्चंस आने चाहिए। सिक्सटीन क्वेश्चन में आपको बोला गया कि आपको यहाँ पर mean deviation about mean find करना है। तो यहाँ पर ये आपका डेटा है minus two, minus one, zero, one and two. तो सबसे पहले इसका मीन फाइंड करने के लिए इस सबका सम निकाल लेते हैं। इससे ये कैंसिल हो जाएगा, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो फिर मीन आ जाएगा आपका, मीन आ गया यहाँ पर आपका जीरो, इन सब का सम करेंगे तो। और यहाँ पर इसका जितने भी नंबर है ये एक दो तीन चार पाँच, पाँच से डिवाइड कर देंगे तो फिर आपका मीन भी क्या आ जाएगा जीरो। और यहाँ पर इसके बाद क्या करना होता है, एक्स माइनस एम यानी कि मीन और इसका मॉडुलस, एक्स में से मीन को घटा देंगे और उसका मॉडुलस लगा देंगे, ये हो जाएगा आपका माइनस का टू माइनस जीरो, इसका मॉडुलस ये आ गया आपका टू, और माइनस का वन माइनस का जीरो, इसका मॉडुलस ये आ जाएगा आपका वन, और जीरो माइनस जीरो इसका मॉडुलस ये आ गया आपका जीरो, और वन माइनस जीरो इसका मॉडुलस ये आ गया आपका वन, और टू माइनस जीरो इसका मॉडुलस ये आ गया आपका टू। इन सबको ऐड कर देते हैं, ये हो गया आपका थ्री थ्री, ये भी हो गया आपका थ्री, थ्री और थ्री सिक्स।
ये आ गया आपका सिक्स डिवाइडेड बाय ये ऑब्जर्वेशन है आपके एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच है, पाँच से डिवाइड कर देते हैं, ये आ जाएगा आपका one point two one point two आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब यहाँ पर आपको लिमिट गिवन है x approaches to pi by four यानी कि फोर्टी फाइव डिग्री और यहाँ पर आपको sine x minus cos x upon x minus pi by four तो ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म हो जाएगी अगर आप एक्स वैल्यू यहाँ पर फील कर देंगे। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ये जो वैल्यू है ना आपकी, इसको मैं मान लेता हूँ वाई के equal x minus pi by four will be equal to y. थोड़ी देर के लिए मैंने इसको वाई मान लिया। अब यहाँ पर से अगर मैं एक्स वैल्यू पुट करूँ pi by four minus pi by four, y की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर से जीरो, तो वाई की वैल्यू आ गई हमारे यहाँ पर से जीरो। तो सभी को अब मैं वाई में चेंज कर रहा हूँ, एक्स की जगह पे वाई से रिप्लेस कर रहा हूँ। तो यहाँ पर से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, y plus pi by four. तो यहाँ पर सभी की जगह जहाँ भी एक्स है उसको मैं यहाँ पर से रिप्लेस कर दे रहा हूँ। तो लिमिट आ जाएगी y approaches to zero and यहाँ पर जो है sine pi by four plus y and यहाँ पर माइनस में cos pi by four plus y upon में हो गया आपका वाई, ठीक है। अब यहाँ पर से आपको दिख ही रहा होगा ये साइन ए प्लस बी बोले तो sine pi by four cos y plus cos pi by four sine y and minus में जो है यहाँ पर ये हो जाएगा आपका कॉस पाई बाय फोर और ये हो गया आपका कॉस वाई माइनस में यहाँ पर आपका माइनस का निशान आएगा, इसको कर देगा प्लस क्योंकि बाहर ऑलरेडी माइनस है, तो यह आ जाएगा आपका साइन पाई बाय फोर और साइन वाई अपॉन में आपका वाई और लिमिट क्या चल रही है, वाई अप्रोचेज टू जीरो। तो यहाँ पर से आपको पता है साइन पाई बाय फोर और कॉस पाई बाय फोर दोनों की वैल्यू सेम होती है। तो यहाँ पर से मैं जो है यहाँ पर इसको इससे कैंसिल कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि इसकी वैल्यू कितनी होती है वन बाय रूट टू, इसकी वैल्यू वन बाय रूट टू, तो one by root two cos y, one by root two cos y, plus minus क्या है डिलीट हो गए यानी कि कट गए। तो यहाँ पर से ये बच गया आपका कॉस पाई बाय फोर जो होगा आपका one by root two sine y और ये हो गया आपका प्लस में one by root two sine y upon में आपका वाई और यहाँ पर से ये हो गया आपका two by root two sine y और अपॉन में आपका वाई, वाई वाई हो जाएगा आपका साइन वाई बाय वाई हो जाएगा आपका वन क्योंकि लिमिट क्या है जीरो और यहाँ पर से इससे ये कैंसिल हो गया, ये आ गया आपका रूट टू, तो रूट टू जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। यहाँ पर आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है tan twenty two degree thirty minute, तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपका टेन ट्वेंटी टू डिग्री और वन बाय टू डिग्री लिख सकता हूँ इसको और इसमें ऐड कर देता हूँ, ये हो जाएगा आपका tan forty five by two degree.
और यहाँ पर जो है इसका अगर आपको टेन थीटा बाय टू की आइडेंटिटी याद हो, ये होती है आपकी वन माइनस कॉस एक्स यानी कि one minus cos theta upon sine theta ठीक है? तो इसकी वैल्यू हम डायरेक्ट यहाँ पे पुट कर देते हैं। ये हो जाएगा आपका वन माइनस कॉस थीटा यानी कि एंगल का दो गुना होगा, ये होगा आपका tan cos forty five degree upon में साइन फोर्टी फाइव डिग्री। तो यहाँ पर से ये हो जाएगा आपका one minus one by root two upon ये हो गया आपका वन बाय रूट टू। तो ये हो गया आपका root two minus one upon root two और अपॉन में वन बाय रूट टू। इससे ये कैंसिल, आंसर आ गया आपका रूट टू माइनस वन। तो ये होगा आपका यहाँ पर राइट आंसर। ये वाला बस आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए और बाकी और भी तरीके हैं इसको सॉल्व करने के। बाकी ये वाला जो है आपका सिंपलेस्ट मेथड रहेगा, ये आपका फॉर्मूला होता है। अगर आपको अभी भी याद नहीं है तो याद कर लें। और यहाँ पर जो है लिमिट का एक और क्वेश्चन है, अगर आपको लिमिट आता है ना तो फिर आप मैक्सिमम यहाँ पर से मार्क्स स्कोर कर सकते थे, ज़्यादा मुश्किल आपको पेपर आया नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर से लिमिट है आपकी एक्स अप्रोचेज टू जीरो, क्योंकि लिमिट के आपके क्वेश्चन जो है बहुत सारे हैं। यहाँ पर जो है टेन एक्स है, टेन एक्स को मैं लिख सकता हूँ sine x by cos x minus sine x upon x cube. और यहाँ पर से अगर मैं ऊपर से साइन एक्स कॉमन लेता हूँ, ये हो जाएगा आपका one minus cos x upon cos x, upon में बचा आपका एक्स क्यूब, जिसमें से मैं एक्स कॉमन ले रहा हूँ, और ये हो गया आपका एक्स स्क्वायर। इसकी वैल्यू होगी आपकी वन, क्योंकि लिमिट क्या है जीरो। तो यहाँ पर से ये हो गया आपका वन माइनस कॉस एक्स। यहाँ पर से आपको अगर ये वाला स्टेप समझ नहीं आया, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, साइन एक्स मैंने यहाँ पर कॉमन लिया, तो फिर ये बच गया आपका one by cos x minus one. इसकी यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे one minus cos x by cos x, बस इतना सा था। और ये हो गया आपका one minus cos x upon में हो गया आपका कॉस एक्स, और ये हो गया आपका एक्स क्यूब एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पर आपको ऊपर बनाना होगा साइन स्क्वायर एक्स, तो इसके लिए हम मैं यहाँ पर क्या कर देता हूँ, वन प्लस कॉस एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर से ये हो गया आपका one minus cos square x, जिसको मैं लिख सकता हूँ साइन स्क्वायर एक्स। इसको हमने यहाँ पर लिख दिया one minus cos square x, इसको आपको पता ही है साइन स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं। तो ये हो गया आपका साइन स्क्वायर एक्स और ये हो गया आपका एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर को बाहर लिया आया, ये हो गया आपका कॉस एक्स और वन प्लस कॉस एक्स, और इसकी वैल्यू हो गया आपकी वन, और यहाँ पर से ये हो गया आपका लिमिट पुट करते हैं, एक्स जो है जीरो का अप्रोच कर रहा है, तो फिर ये हो गया आपका cos zero one plus cos zero, तो ये हो गया आपका one by one into one plus one two, तो वन बाय टू जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा।
यहाँ पर ये वाला जो क्वेश्चन है, ये मैंने आपको करा रखा है, अगर आपको याद हो तो पी वाई क्यूज प्रैक्टिस में as it is same question था। तो यहाँ पर से आपको क्या करना होता है, सेवन कॉमन लेना होता है। यहाँ पर आपको सम फाइंड करना है एन टर्म्स का। सेवन कॉमन लेंगे, one plus one, one plus double one plus triple one plus चार बार वन, और यहाँ पर ये ऐसे ही कंटिन्यू रहेगा एन टर्म्स तक। इसके बाद नाइन से डिवाइड और नाइन से मल्टीप्लाई, इन सब में नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा नाइन, ये हो जाएगा नाइन, ये हो जाएगा नाइन, ये नाइन, ये नाइन, ये नाइन, और ये भी हो गया आपका नाइन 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 नाइन, ठीक है, सबको नाइन से मल्टीप्लाई कर दिया। अब सेवन बाय नाइन, इसको लिख सकते हैं टेन माइनस वन, इसको लिख सकते हैं हंड्रेड माइनस वन, और ऐसे ही कंटिन्यू कहाँ तक रहेगा, एन टर्म्स तक। अब यहाँ पर से आपको दिख रहा होगा सेवन बाय नाइन, ये टेन कॉमन आ रहा है, हंड्रेड कॉमन आ रहा है, वन थाउजेंड कॉमन आ रहा है, और माइनस वन वन जो है एन टर्म्स तक चल रहा है, तो फिर इसको ले लेते हैं माइनस एन, इसको माइनस वन को एन बार जोड़ेंगे तो फिर आएगा माइनस एन। अब यहाँ पर से ये है आपकी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, ये आपकी कंटिन्यू है एंड एन टर्म्स तक। तो ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में इसका सम का फॉर्मूला होता है ए ब्रैकेट, ए है आपका वन, ए है आपका टेन, और ब्रैकेट में आर है, कॉमन रेशियो है आपका यहाँ पर, कॉमन रेशियो वो है आपका टेन का, तो कॉमन रेशियो की power n minus one upon ten minus one हो जाएगा आपका नाइन, और माइनस में एन, ये हो गया आपका सेवन बाय नाइन। तो अगर आप इसको और सॉल्व कर सकते हैं तो फिर कर लें, बाकी इतना ही जो है आपका राइट आंसर होगा। थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेंगे तो फिर आपका आंसर थोड़ा और यहाँ पर से सिंप्लीफाई हो सकता है। तो इसका जो बी पार्ट है ये भी मैंने आपको एज इट इज़ कराया, एज इट इज़. अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो फिर आप एक बार P Y Q, P Y Q practice की जो वीडियोस थी उनमें आप इस क्वेश्चन को ढूंढ सकते हैं। एज इट इज़ क्वेश्चन मैंने आपको करा रखा है। तो यहाँ पर आपको करना क्या होता है, यहाँ पर जो है ना आपको ये वाली प्रॉपर्टी अगर याद है, ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन, ये क्या होता है, ए की पावर एम प्लस एन हो जाता है। तो ऐसे यहाँ पे भी होगा, मल्टीप्लीकेशन में टर्म है, सारी की सारी जो नीचे जो इसका बेस है सब सेम है, तो ऊपर वाली जो एक्सपोनेंट है ये यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। सिक्स की power one plus one by two plus one by four plus ऐसी एज इट इज़ कहाँ तक, इन्फिनाइट तक, इन्फिनाइट तक आपको इसको ऐड करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, ऊपर आपको दिख रहा है, अगर आप ऊपर से कॉमन रेशियो निकालना चाहें, कॉमन रेशियो ये हो जाएगा आपका one by two upon one, बोले तो वन बाय टू, तो वन बाय टू आपका कॉमन रेशियो आ रहा है। यहाँ पर जो आर है वो आपका लेस देन है वन से, तो आर कभी भी जब लेस देन वन होता है तो फिर यहाँ पर आप इसका फॉर्मूला लगा सकते हैं। जब ये इन्फिनाइट टर्म्स होती हैं तो फिर A by one minus R, ठीक है, ए है आपका यहाँ पर वन, तो यहाँ पर से सिक्स की पावर हो जाएगी one by one minus one by two, तो यहाँ पर से सिक्स की पावर हो गई वन बाय टू, इसको माइनस करेंगे वन बाय टू बचेगा और टू ऊपर चला गया सिक्स की पावर टू, तो ये आ गया आपका छत्तीस, थर्टी सिक्स जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। और बाकी इस वीडियो में इतना ही। बाकी मेरे को जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगते थे मैंने आपको यहाँ पर करा दिया, और बाकी जो क्वेश्चन हैं वो आप।